हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ करेले की सब्ज़ी की रेसिपी, जो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी और बिल्कुल यूनिक तरीके से बच्चे भी इसे मांग मांग कर खाएंगे। जिसको ये करेले की सब्ज़ी पसंद नहीं वो भी इसको बड़े चाव से खाएंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हम कोई भी पैन या कढ़ाई गैस पे रख लेंगे। उसमें हम ये 250 ग्राम के करीब करेले लेंगे। कच्चे करेले लेने हैं, अगर बीज है तो वो देख लीजिएगा, बाद में निकाल दीजिएगा। ये मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया, इसको भी मैंने छिलका उतार के दो हिस्सों में कट कर लिया है। और ये मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं, उसको भी मैंने ऊपर से इस तरह से कट लगा के इसको रख देते हैं। और ये मैंने दो काश्मीरी लाल मिर्च ली है, कलर के लिए बड़ा अच्छा रहेगा इसमें। ये तीन हरी मिर्च डालेंगे इसमें, आप मिर्च को अपने हिसाब से देख लीजिएगा। ये मैंने सात से आठ लहसुन की कलियाँ ली हैं, ये भी इसमें डाल देंगे। और साथ में ही हम यहाँ पे एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको हम इस तरह से कट करके डाल देते हैं। और इसमें साथ में ये मैंने साबुत धनिया लिया है, ये दो चम्मच के करीब है, इस तरह से इसमें डाल देते हैं, साबुत ही डालना है। और इसमें हम पानी डाल लेते हैं। ये मैंने डेढ़ गिलास के करीब इसमें पानी डाल दिया है और आधा चम्मच के करीब इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक से इसमें जो है जल्दी पकेंगे और करेले जो है हमारा कड़वापन इसमें बिल्कुल भी नहीं रहेगा। इस तरह से बनाएंगे तो इसको हम ढक करके लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको सात आठ मिनट के लिए पकने देते हैं। देखिए सात आठ मिनट बाद जो हमारे करेले, टमाटर और प्याज जो हैं अच्छे से पक चुके हैं, ये सॉफ्ट हो गए हैं। इनको हम बाहर निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम करेले हैं जो उसको बाहर निकाल लेते हैं और उसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। बाकी की चीज़ों को भी हम छान लेते हैं और उनको भी हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। देखिए यहाँ पे जो हमारी सारी चीज़ें हैं, टमाटर, प्याज, मिर्ची है, वो अच्छे से ठंडी हो चुकी है। अब इसका हम टमाटर का छिलका उतार लेंगे। टमाटर का छिलका उतारने के बाद इसको हम ऊपर से इस तरह कट लगा के ये जो नाकू का हिस्सा इसको अलग कर लेंगे और मिर्ची का भी नाकू का हिस्सा जो हम अलग से एक निकाल के रख देंगे। अब ये सारी चीज़ें ठंडी हो चुकी है। यहाँ पर सबसे पहले हम करेला है उसके आगे पीछे का हिस्सा जो है उसको कट लगा कर उसको निकाल देते हैं और इसके बाद इस तरह से हम करेले को गोल आकार में काट लेंगे। अगर बीज हैं पके हुए हैं तो उसको निकाल दीजिए। और देखिए यहाँ पर मैंने सारे करेले इस तरह से कट कर लगा लिए हैं और ये सिक्सटी परसेंट तक पक चुके हैं। और यहाँ पर जो बाकी की चीज़ें हैं वो भी ठंडी हो चुकी हैं। अब इसको हम मिक्सी जार में डाल लेते हैं और उसको अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। ये मैंने एक पैन लिया है, उसमें मैंने एक चम्मच जो बड़ी होती है कड़छी भी बोलते हैं, वो मैंने भर करके सरसों का तेल लिया है। और इसमें मैंने जैसे ये गर्म हो जाता है आधा चम्मच यहाँ पर जीरा और एक चौथाई चम्मच यहाँ पर हींग ली है। जैसे ये हमारी चीज़ें चटक जाएंगी और हींग का भी फ्लेवर अच्छे से आने लग जाएगा। इसमें हम जो हमारे मसाले पीस कर रखे हैं वो इसमें डाल देते हैं और इसको हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लेते हैं। यहाँ पर जैसे ही हम मसाले डालेंगे, हम बाकी के मसाले भी इसमें ऐड कर देते हैं। यहाँ पर मैंने एक चम्मच भर करके नमक डाला। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ही लीजिएगा और आधा चम्मच यहाँ पर हल्दी ऐड की है मैंने। नमक और हल्दी डालने के बाद जो ग्रेवी हम उसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इस ग्रेवी को हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। इसमें हम आधी चम्मच जो है काश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे कलर के लिए, जिससे कलर बहुत अच्छा आएगा सब्ज़ी का। इसे भी हम मसालों के साथ अच्छे से पका लेंगे। यहाँ पर देखिए जो मसाले हैं, एक दो मिनट बाद ही हमारे अच्छे से पक चुके हैं और इनसे तेल भी अलग हो चुका है। यहाँ पर मैंने आधा कटोरी जो भर करके ये फेंटा हुआ दही लिया है, फ्रेश दही लीजिएगा, ज़्यादा खट्टा दही नहीं होना चाहिए। दही से जो करेले में टेस्ट बहुत अच्छा आता। पहले वाले टाइम पे क्या करते थे, दही के में करेले को भिगो देते थे या लस्सी में, जिससे कड़वापन चला जाता था। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। और यहाँ पर बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, जो दही है वो बिल्कुल फटेगी नहीं। इसको मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते रहिए। अब हम ग्रेवी को थोड़ी देर के लिए ढक करके पकाएंगे। यहाँ पर चार पाँच मिनट के लिए इसे ढक करके छोड़ दीजिएगा। चार पाँच मिनट बाद देखिए जो हमारी ग्रेवी अच्छे से तेल छोड़ चुकी है और ये पक चुकी है, इसका कच्चापन निकल चुका है। यहाँ पर इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद जो हमने करेले कट करके रखे थे वो इसमें डाल देते हैं। ग्रेवी आप अपने हिसाब से रख लीजिएगा, कम या ज़्यादा, और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर करेले और जो ग्रेवी है अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसमें हम थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे और उसके बाद यहाँ पर एक चौथाई चम्मच के करीब गरम मसाला ऐड करेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे ग्रेवी के साथ। और इसके बाद हम इसे चार पाँच मिनट के लिए ढक करके मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। चार पाँच मिनट बाद चेक करते हैं हमारी सब्ज़ी जो अच्छे से बनकर रेडी हो गई है। बहुत ही अच्छा कलर आया है, देखने में बहुत टेस्टी लग रही है। अब हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और करेले को हम थोड़ा सा एक साइड से फोड़ करके देख लेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है निकल गया या नहीं। अगर थोड़ा सा कच्चापन बाकी तो आप इसे दोबारा से दो तीन मिनट के लिए और ढक करके पका सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हमारी जो सब्ज़ी अच्छे से पककर तैयार हो गई है। अब इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनी है और एकदम से लिपटी लिपटी सब्ज़ी ही अच्छी लगती है। करेले पता भी नहीं चला कि इस करेले की सब्ज़ी जिसको भी खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ ही करता रहेगा और बच्चे तो इसे मांग मांग कर खाएंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिएगा। और आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye.